मोज़ाम्बिक का आधा हिस्सा जंगलों से ढका है, लेकिन पिछले 20 सालों में यहाँ करीब 40 लाख हेक्टेयर की ज़मीन से पेड़ काटे जा चुके हैं। ये साइज़ स्विट्जरलैंड के बराबर है।
Floresta inonibatsira inini
जंगल बारिश में मदद करते हैं, वो हमें तेज़ हवाओं से बचाते हैं, तापमान में अचानक उतार चढ़ाव से हमारी रक्षा करते हैं।
kuti achitara gari zvionekwa zvenyika.
सेंट्रल मोज़ाम्बिक में चिमानिमनी नेशनल पार्क के आसपास रहने वाले लोगों ने जंगलों के कम होने का प्रभाव झेला है।
पहले धरती बहुत उपजाऊ थी, हम खाने पीने की काफ़ी चीज़ें उगाते हैं और उन चीज़ों का इस्तेमाल कई मौक़ों पर भुगतान के लिए करते हैं, जैसे बच्चों को स्कूल भेजना, लेकिन अब इतना उगा ही नहीं पाते कि ये सब कर पाएँ। बारिश लगभग बंद हो चुकी है, पानी मिलना भी मुश्किल हो गया है। जंगलों की गैर मौजूदगी की वजह से नदियाँ सूखती जा रही हैं।
और जंगलों की इतने बड़े पैमाने पर कटाई खेती के लिए, ईंधन बनाने के लिए और लकड़ियों का इस्तेमाल करने के लिए की गई।
And this is what
ये घना जंगल हुआ करता था, लेकिन पिछले दस सालों में लकड़ी के लिए इसे तबाह कर दिया गया।
ईडन रिफॉरेस्टेशन प्रोजेक्ट एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है, जो चिमानिमनी नेशनल पार्क के आसपास के इलाके को पुराने हालात में वापस लाने की कोशिश कर रही है।
doing reforestation involves the planting.
पौधे लगाए जा रहे हैं, नर्सरी खोली जा रही है। इन इलाकों में लोग जंगल साफ करने के लिए आग लगा देते हैं ताकि खेती कर सकें, लेकिन हम लोगों को जंगल बचाने को लेकर जागरूक कर रहे हैं और ये सब खेती के लिए किया जाता है। इसलिए हम एग्रो फॉरेस्ट्री और आय के दूसरे संसाधन भी लेकर आए हैं।
The reason why they need land for farming.
लेकिन मोज़ाम्बिक में एक दूसरी जगह पर कमर्शियल इस्तेमाल के लिए पेड़ों की कटाई जारी है और यहाँ एनवायरमेंटल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी नाम के एनजीओ ने तीन चार साल तक देश के अलग अलग हिस्सों में हो रही अवैध कटाई को लेकर अंडरकवर ऑपरेशन किया। इससे पता चला कि पुराने शीशम के पेड़ों को खासकर निशाना बनाया जा रहा है। एक अंतर्राष्ट्रीय समझौते के तहत शीशम को संरक्षित करने की बात कही गई है, लेकिन दुनिया में ये सबसे ज़्यादा तस्करी की जाने वाली चीज़ों में शामिल है।
The rosewood name in Chinese is Hongmu. These woods for reproduction furniture from the Ming Dynasty style, and they can sell for thousands per piece or more.
शीशम को चीनी भाषा में होंगमो कहते हैं। इससे मिंग वंश के समय में बनने वाले एंटीक फर्नीचर बनाए जाते हैं और इस लकड़ी की कीमत हज़ारों में होती है और इस लकड़ी की एक प्रजाति पाउ प्रोटो है, जो महँगी है।
We realized that one of the species that is highly valued and is being unsustainably exported is one called Pau Preto, and we saw massive quantities of this being exported.
इसे भारी मात्रा में चीन में एक्सपोर्ट किया जाता है।
शिपिंग डेटा से पता चलता है कि पिछले साल मोज़ाम्बिक ने चीन को सबसे ज़्यादा शीशम की लकड़ी की आपूर्ति की और जैसे जैसे मांग बढ़ी है, इससे मिलते जुलते पेड़ों को भी निशाना बनाया जा रहा है। मोज़ाम्बिक के जंगलों पर लगातार पड़ रहे दबाव के बीच जंगलों के संरक्षण के लिए ईडन जैसे कई दूसरे प्रोजेक्ट्स की ज़रूरत है।